प्रभास की आने वाली कल की 2898 AD मूवी का टीजर बाहर आ चुका है। इस फिल्म का निर्देशक नाग श्विन है कल की मूवी का बजट 600 करोड के पास बताया जा रहा है। इस शांदार मूवी को कलियोग की द्रीश्य से जुड़ा गया है। भारत की सबसे महंगी फिल्म की बात करे तो प्रभास की बहुबली और बहुबली दो का जिक राएगा। फिल्म इंडस्ट्री के डाइरेक्टर्स को प्रभास पर इतना विश्वास है कि वो आदी पुरुष जैसी फिल्म पर प्रभास के भरो से 500 से 600 करोड का बजट उन्होंने रखा था। जहां पर बड़े बड़े फिल्मों का कलेक्शन पहुँचता है वहां पर हीरो प्रभास की बजट फिल्म बनती है। आज के टाइम पे शायद ही ऐसे लोग होंगे जो की प्रभास को नहीं जानते होंगे। कल की 2-8-9-8-A-D, मूवी की डाइरेक्टर अश्विन अपनी तीसरी फिल्म के लिए पहली बार अमिताब बच्चन, प्रभास और दीपिका पादुकोन के साथ काम कर रही हैं। डाइरेक्टर नाग श्वीन एक भारतिय फिल्म निर्देशक है और पठकता लेखक भी है जो के तेलुगू सिनेमा में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। साथ सुपस्टा प्रभास की साल 2023 में रिलीज हुई, साल आर और माई 2024 को आपके नजदी की सिनेमा घरों में देखने को मिलने वाली है। ऐसे ही रोचक और मजेदार वीडियो देखने के लिए क्रिपया चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब केजिए।